Good evening friends, my name is Raj और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Raj Technical Analysis. आज का डेट है 11 जनवरी 2022। आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू करेंगे वो है AstraZeneca, जो बहुत ही अपने स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन पे है। तो क्या ये 3000 का लेवल तोड़ने वाला या 3000 से रिवर्सल लेगा? Pfizer मेरे सारे सब्सक्राइबर प्रॉफिट में, अगर उन्होंने सही टाइम पे प्रॉफिट बुक की हुई है और अभी सपोर्ट जोन ढूंढ रहे हैं। बात करेंगे ग्लेनमार्क, काफ़ी टाइम से ये अभी एक ही लेवल पर रुका हुआ है, फाइव हंड्रेड फोर एट्टी से फाइव ट्वेंटी का। तो इस महीने क्या होने वाला है, तो वीडियो ज़रूर पूरा देखिए। पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलता है जो आपको शेयर एनालिसिस करने में काफ़ी मदद करता है। साथ में आप कोई भी कंपनी के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स पे बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूँ। बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी रेगुलर अपडेट मिलता रहे। उसके लिए बेल नोटिफिकेशन बना दबाना मत भूलना। अब बात करेंगे मेरे चैनल की यूएसपी है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूं और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूं। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी ये है कि मैं यहाँ पे हर Friday Saturday Sundays monthly preview बनाता हूँ। इससे जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, अगर वो इन शेयर्स पे इन्वेस्ट कर रहे हैं या ट्रेड कर रहे हैं तो उनको हर महीने इन शेयर्स के सपोर्ट और रेजिस्टेंस अपडेट होते रहते हैं। और मेरे सपोर्ट और रेजिस्टेंस कितने काम करते हैं इसके लिए आप मेरे मंथली प्रीव्यूज़ के कोई भी दस वीडियो निकाल के चेक कर सकते हैं। साथ में आप मेरी प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं, यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब बात करेंगे आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू कर रहे हैं, तीनों के तीनों 200 डे ईएमए के नीचे हैं। बट उससे पहले आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए, जहां पिछले महीने इन्हीं तीनों शेयर्स का मैंने मंथली प्रीव्यू किया था। बात करेंगे AstraZeneca की। AstraZeneca कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पर ज़रूर देखिए। AstraZeneca का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 9 दिसंबर 2021, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 3089.80, support one two eight double zero, support two three thousand, support three three thousand two hundred, resistance one three thousand two hundred, resistance two three thousand four hundred और रेजिस्टेंस थ्री दिया था थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का। AstraZeneca आज के डेट पर अगर आप देखेंगे ग्यारह जनवरी दो हज़ार बाईस इसकी जो क्लोजिंग हुई है three zero one six point seven zero, support one है two eight double zero, support two three thousand, support three three thousand two hundred, resistance one भी है three thousand two hundred, resistance two three thousand four hundred और रेजिस्टेंस थ्री आपका थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 3168.40, जो मैंने आपको लास्ट महीने ही बताया था, थ्री तीन हज़ार दो सौ का सपोर्ट लेगा या तो रेजिस्टेंस लेगा। 3200 तक गया नहीं, बट उस रेंज पे ऑलमोस्ट आया जो कि उसने रेजिस्टेंस लिया और वापस वो आ चुका है अपने स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन पे 3000 पे। काफ़ी लोग, जितने भी लोग रेगुलरली देख रहे हैं, 3000 मैंने इसका बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बोला है। लास्ट टाइम भी ऑलमोस्ट थ्री थाउजेंड से इसने फोर थाउजेंड तक आया था, बट वापस वो आ गया थ्री थाउजेंड के रेंज पे। इसके लिए बोलता हूँ वीडियो पूरा देखिए, आपको यहाँ पे जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस मिलते हैं वो एज पर ग्राफ मिलते हैं। इसके लिए ये 80 परसेंट आपके लिए काम करते हैं। बात करेंगे Pfizer के बारे में। Pfizer कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पर ज़रूर देखिए। Pfizer का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था नौ दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी four eight six eight three five, support one four thousand six hundred, support two four thousand eight hundred, support three five thousand, resistance one five thousand two hundred, resistance two five thousand four hundred और रेजिस्टेंस थ्री है फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का। Pfizer आज के डेट पर अगर आप देखेंगे 11 जनवरी 2022 इसकी जो क्लोजिंग है four nine zero five point four point zero five, support one four thousand five hundred, support two four thousand seven hundred fifty, support three five thousand, resistance one five thousand two hundred, resistance two five thousand four hundred और रेजिस्टेंस थ्री इसका फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे five two three five point five five जो कि है रेजिस्टेंस वन, और उसके बाद इसका इस महीने का जो लोएस्ट है वो है four thousand seven hundred ninety rupees, okay, जो कि है ऑलमोस्ट अपने सपोर्ट टू के पास। ओके, तो इसके लिए मैं आपको बोलता हूँ सपोर्ट और रेजिस्टेंस में अगर आप लोग शॉर्ट टाइम ट्रेडर्स हैं तो ये वीडियोस आपके लिए बहुत अच्छे काम कर रहे हैं, क्योंकि जितने भी लोग मेरे को मेल कर रहे हैं, जितना अच्छा फीडबैक मुझे मिल रहा है, यही मेरा मोटिवेशन रहता है। मैं किसी से कोई चार्ज नहीं करता हूँ, यहाँ पे आपको वीडियो बनाता हूँ कि मेरे वीडियो बनाने का मोटिव जो मैंने आपको पहले बताया हुआ है, जब मैं वीडियोस देखता था लोगों के, मैं देखता हूँ कि प्राइस नीचे जाने वाला है बट लोग उस पर टारगेट देते हैं, और कहीं लोग जो स्पेशली एक साल दो साल तीन साल से शेयर मार्केट में हैं वो अपना पैसा गंवाते हैं क्योंकि वो टारगेट बेसिस ही शेयर ढूंढते हैं, वो सपोर्ट रेजिस्टेंस का कॉन्सेप्ट पे काम करते ही नहीं है। अगर आप इस कॉन्सेप्ट पे काम करोगे, मैंने पहले भी बोला है दस में से आठ ट्रेड आपको पॉजिटिव जाएंगे। मैंने हमेशा कहा है कि रोज़ ट्रेड करना ज़रूरी नहीं है, बट जब भी ट्रेड करो पॉजिटिव आए, आपको उसका रिटर्न मिले, वो बहुत ज़रूरी है। स्टॉक मार्केट टिप्स पे मेरी प्लेलिस्ट में अगर आप देखेंगे वहाँ पे मैंने ऑलमोस्ट दस वीडियो बनाए हैं, अगर आप वो सारे मेंटेन करेंगे डिसिप्लिन तो डेफिनेटली आप प्रॉफिट में रहेंगे। अब बात करते हैं ग्लेनमार्क के बारे में। ग्लेनमार्क कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए। ग्लेनमार्क का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था नौ दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी five hundred seven point seven five, support one four six zero, support two four eighty, support three five hundred, resistance one five hundred, resistance two five thirty, resistance three था फाइव सिक्सटी का। ग्लेनमार्क आज के डेट पर अगर आप देखेंगे ग्यारह जनवरी दो हज़ार बाईस स्टिल two hundred day E M A के नीचे फाइव ट्वेंटी पॉइंट वन फाइव पे इसकी क्लोजिंग है। Support one four sixty, support support three five twenty और रेजिस्टेंस वन भी ले रहा है ये फाइव ट्वेंटी पे, resistance two five fifty, resistance three five eighty. Highest अगर आप इसका देखेंगे ये five forty two point seven zero गया है, जो मैंने पिछले महीने आप लोगों को अगर देखेंगे फाइव थर्टी के पास रेजिस्टेंस जोन डाला था, वो 542 तक गया और वापस रिवर्सल आ गया। और लोएस्ट है इसका इस महीने का 472.50 जो कि है सपोर्ट टू के पास। तो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ सपोर्ट पे बाई करो, रेजिस्टेंस पे सेल करो, सपोर्ट पे आने तक का वेट करो। जो लोग मेरे वीडियोस रेगुलरली देख रहे हैं, जो मैं आपको मैक्सिमम वीडियोस में बताता हूँ एट्टी परसेंट शेयर इसी बेसिस पे काम करते हैं। आपको ये कॉन्सेप्ट पकड़ना है और आराम से अपने 10 में से 8 ट्रेड को पॉजिटिव करना है। इसके लिए मैं आपको अपने वीडियोस में बोलता हूँ, मेरे वीडियोस देखकर आप शेयर की एनालिसिस कर सकते हो। मैं अपने चैनल के थ्रू किसी को भी बाई या सेल का रिकमेंडेशन नहीं देता, बट डेफिनेटली कभी-कभी सजेशन देता हूँ और जब भी मैं सजेशन देता हूँ लोगों को बेनिफिट डेफिनेटली होता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट कर रहा हूँ सही सपोर्ट और रजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए। मेरे वीडियोज़ को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पर फॉरवर्ड कीजिए जो लोग भी शेयर मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं या फिर इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुंच सके। Thank you so much.